कश्मीर की हसीन वादियों में बनाया जा रहा है बिज्ञान का एक जूबा दुनिया का हाइस्ट रेलवे ब्रिच दच्छनाब ब्रिच 1315 मीटर लंबा नदी के तल से 369 मीटर की उंचाई पर बना और 466 मीटर के आर्ट से सजा ये पुल आइफल टावर और स्टाची ओव यूनिटी जैसे इमारतों से भी उंचा है चनाब ब्रिच को उत्तर रेलवे और के आर्सी एल के संब्रक्षन में शापुरजी पालंजी ग्रूप की कंपनी आफकॉंस बना रही है see this project is an iconic bridge so one of the main challenges was access to the bridge location to transport equipment and construction materials the seismic activity which is of a very high nature in these areas अब सुनिये एक कमाल की बात, इसमें पचीज हजार टन मेटल इस्तेमाल किया जा रहा है, यानी, आइफल टावर से तक्रीबन तीन गुना ज्यादा, पता है, जब चनाब बिच तयार होगा, तो इसका सबसे बड़ा आकर्णा ज्यादा, क्या होगा, इसका आर्च, इसे एंजिनियर्स ने करीब धाई साल लगा कर केबल क्रेंज की मदद से तयार किया है, लेकिन इस पुल में सिर्फ खुबसूर्ती पर ही नहीं, बाकी तमाम पहलों पर भी ध्यान रखा गया है, ये माइनस 20 डिग्री सेल्सियस के तापमान को, और 260 किलो मीटर प्रती घंटे की रफ्तार से चलने वाली तूफानी हवाओं को आसानी से जहेल सकेगा, इसन्ट आर अमेजिंग, और तो और इसका स्ट्रॉक्चर इतना मजबूत है, कि 2001 के गुजरात भूकम जैसे हाई मागनिट्यूट अर्थक्वेक्स का भी सामना कर लेगा The beauty of this bridge is that even if one of the pillars is missed, you can still have the bridge intact. Major fabrication has been done at site as compared to what is normally done in the European countries. The quality that has been achieved has been appreciated by a lot of international experts who have come and visited this project site. Riyasi district में बन रहा ये पुल ना सिर्फ कश्मीर के कौरी और बक्कल गाउं को जोडेगा, बलकि कश्मीर से कन्या कुमारी तक सीधी रेल से वाशुरू करने में भी मददगार सावित होगा. This project has set a benchmark in both in terms of quality and engineering with the help of our owners, Northern Railway and active support from Kokan Railway Corporation Limited and the local population. चिनाब ब्रिज सिर्फ यातायात के बहतर रास्ते ही नहीं खोलेगा, बलकि सामाजिक और आर्थिक विकास में तेजी लाने का जर्या भी बनेगा. एसे देखकर हर भारतिये गर्व से कहेगा, इड़ापन्स ओनली इन इंडिया.